Ready start. सांख्यिकी विभाग ने दो दिन पहले खुदरा महंगाई के आंकड़े जारी कर दिए। इस साल जनवरी में खुदरा महंगाई छह दशमलव एक फीसद पर पहुंच गई। यह पिछले सात महीने में सबसे ज़्यादा है। चिंता की बात ज़्यादा इसलिए भी है कि महंगाई रिजर्व बैंक के निर्धारित दो से छह फीसद के दायरे से ऊपर निकल गई है। अगर महंगाई इस दायरे में रहती है तो केंद्रीय बैंक के लिए यह समस्या नहीं बनती, पर इस दायरे से बाहर जाने के बाद महंगाई बड़ा संकट बन जाती है। हालांकि रिजर्व बैंक पहले से ही संकेत देता रहा है कि महंगाई से राहत के फिलहाल आसार हैं नहीं। इस महीने मौद्रिक नीति समिति ने भी नीतिगत दरों में कोई बदलाव नहीं करके यह साफ कर दिया कि वह अभी कोई जोखिम लेने की स्थिति में नहीं है। नीतिगत दरें बढ़ाने का असर महंगाई और बढ़ने के रूप में सामने आता। और बात खुदरा महंगाई तक ही सीमित नहीं है। थोक महंगाई की दर भी पिछले दस महीने से दो अंकों में बनी हुई है। ताज़ा आंकड़े बताते हैं कि जनवरी में महंगाई बढ़ने का कारण खाने-पीने की चीज़ों के दाम बढ़ना रहा। जनवरी में खाद्य वस्तुओं की महंगाई दर दस दशमलव तैंतीस फीसद पर पहुंच गई, जबकि दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में यह नौ दशमलव छप्पन फीसद थी। जनवरी में सब्जियों के दाम पैंतीस फीसद से ज़्यादा बढ़ गए, जबकि दिसंबर में यह आंकड़ा साढ़े इकतीस फीसद था। अनाज, दालें और धान भी महंगे हुए, यानी उन चीज़ों के दाम तेज़ी से बढ़ रहे हैं जो आम आदमी के रोज़मर्रा के इस्तेमाल की है। सवाल है कि अगर खाने-पीने की चीज़ें इसी तरह महंगी होती रहीं तो आम आदमी का गुजारा कैसे चलेगा, वह भी उस हालत में जब देश महंगाई के साथ बेरोज़गारी जैसे संकट से भी जूझ रहा हो। केंद्र और राज्य सरकारें भले ही दावा करती रहें कि लोगों को बड़े पैमाने पर रोज़गार मुहैया करवाया जा रहा है, पर हकीकत तो किसी से छिपी नहीं है। ऐसे में महंगाई और ज़्यादा तकलीफदेह बनती जा रही है। रसोई गैस सिलेंडरों के दाम से लेकर पेट्रोल-डीजल तक के दाम जिस स्तर पर बने हुए हैं, वे भी आग में घी का काम कर रहे हैं। लंबे समय से महंगाई का जो रुख बना हुआ है, उसे कहीं से भी अच्छा संकेत नहीं माना जा सकता। मध्य वर्ग और गरीब तबके के लिए तो खास तौर से। पिछले दो साल में देश के चौरासी फीसद परिवारों की आमद में खासी गिरावट आई है। साफ है, लोगों के पास पैसा ही नहीं है खर्च करने को। जिनके पास बचा-खुचा होगा भी तो वे भी भविष्य के खौफ को लेकर खर्च करने से बच रहे हैं। ऐसा भी नहीं कि सिर्फ खाने-पीने की चीज़ें ही महंगी हो रही हैं, कपड़े, ईंधन, बिजली, परिवहन क्षेत्र तक में दाम थमने का नाम नहीं ले रहे। स्टॉप।